दोस्तों, यदि आप एक इन्वेस्टर हैं और आप निवेश करते हैं mutual fund में, तो डिफरेंट टाइप के कैटेगरी के साथ आपको सभी कैटेगरी के अच्छे फंड्स में निवेश करना चाहिए। ऐसे में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि gold fund में कैसे आपको निवेश करना है, कौन-कौन से gold fund हैं जो कि आपके लिए अच्छा रहेगा निवेश करने के लिए। तो यदि आप gold fund में निवेश करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है।
लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल funda network.
तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही वीडियो के अपडेट्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि यदि आप mutual fund में निवेश करते हैं या फिर स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं तो आपको डिफरेंट डिफरेंट fund में या स्टॉक्स में निवेश करना चाहिए। जैसे कि दोस्तों, यदि आप mutual fund में निवेश करते हैं तो आपको E L S S fund, डेब्ट fund और गिल्ड fund और ऐसे ही कुछ अलग-अलग डिफरेंट टाइप के कैटेगरी के साथ आपको उस कैटेगरी के बेस्ट fund में निवेश करना चाहिए। वैसे मैं आज मैं आपको बताने वाला हूं कि gold fund में आप किस तरह से निवेश करोगे। साथ ही आप कुछ ऐसे फंड्स को भी चूज़ करें जो कि यूएस मार्केट में निवेश करते हों और डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में निवेश करते हैं। दोस्तों, इससे क्या होगा कि आपकी जो investment है वो अलग-अलग फंड्स में डाइवर्सिफाई हो जाएगी और आपका रिस्क बहुत कम रहेगा। और दोस्तों, यदि आपने सभी कैटेगरी के बेस्ट fund में निवेश किया है तो आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न मिलने की संभावना है। तो दोस्तों, यहाँ पे एक बात और मैं क्लियर कर दूं कि यदि आप चाहते हैं लमसम अमाउंट के साथ इन्वेस्ट करना तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा सुझाव ये रहेगा कि आप एसआईपी के साथ निवेश करें। एसआईपी करने में ज़्यादा फ़ायदा इसलिए है क्योंकि मान लो किसी मंथ आपको किसी fund का नेव दस रुपये में मिलता है और नेक्स्ट मंथ उसी fund का नेव नौ रुपये में मिल सकता है। हो सकता है फिर अगले मंथ उसी fund का नेव ग्यारह रुपये में मिल सकता है और फिर अगले मंथ उसी fund का नेव उससे भी कम में मिल सकता है। तो इस तरह से दोस्तों, यदि आप निवेश करते हैं एसआईपी के थ्रू तो मार्केट के फ्लक्चुएशन से आप बचते रहेंगे और आपको ज़्यादा रिटर्न की उम्मीद के साथ-साथ आपका रिस्क भी कम रहेगा। तो दोस्तों, चलिए मैं आपको लेके चलता हूं groww app में और आपको बताता हूं कि कौन-कौन सा gold fund ज़्यादा बेटर रहेगा आपके निवेश करने के लिए।
तो दोस्तों, आपको groww app में आ जाना है और यहाँ पे नीचे करने के बाद आप यहाँ पे क्विक एक्सेस में देखोगे कि gold fund लिखा हुआ है। आपको याद रखना है कि mutual fund और स्टॉक्स का दोनों का ऑप्शन है, तो आपको mutual funds पे क्लिक करना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे क्विक एक्सेस में जाना है और यहाँ पे अगर gold funds आपको नहीं दिखाई दे तो आपको इस तरह से आपको इसे मूव कर लेना है और देख लेना है कि कहाँ पे gold funds लिखा हुआ है। तो मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ gold funds के बारे में, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत तरह के gold fund आपको दिख जाएंगे, जिस पे रेटिंग्स भी दी गई है three star, two star, four star की। तो जो भी gold fund आपको अच्छा लगे आप उसमें निवेश कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि कोटक और एक्सिस का gold fund ने तीन इयर्स में सत्रह परसेंट तक का रिटर्न दिया है। तो मैं एक्सिस वाला पहले आपको दिखा देता हूँ। तो इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो और यहाँ के रिटर्न्स वगैरह ट्रैक कर सकते हो। वन ईयर में फोर्टी सेवन परसेंट इसने दिया है, थ्री ईयर में सेवनटीन परसेंट, फाइव ईयर में टेन पॉइंट वन परसेंट। तो इस तरह से आप देख सकते हो, ठीक है, रिटर्न्स इन्होंने दिया है। आप एस I P वगैरह भी आप कर सकते हो। एस I P हज़ार रुपये से स्टार्ट है। वन टाइम investment करना चाहते हो तो पाँच हज़ार रुपये वन टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो, हालांकि ज़्यादा इन्वेस्ट करें। और एस I P करेंगे तो भी अच्छा है, वन टाइम इन्वेस्ट करेंगे तो भी अच्छा है, ठीक है। और इनके होल्डिंग्स हालांकि आप देखोगे क्योंकि ये gold में ही निवेश करती है तो होल्डिंग्स देखने की ज़रूरत नहीं है। अदर mutual funds की होल्डिंग्स देखनी चाहिए, लेकिन gold वाले fund की आप ना भी देखो होल्डिंग्स तो आपको पता होना चाहिए कि ये डायरेक्टली gold में ही निवेश करती है। तो अब यहाँ पे आपको निवेश करना है तो वन टाइम करना है तो वन टाइम पे क्लिक करके नॉर्मली अमाउंट डाल के, जैसे पाँच हज़ार, बीस हज़ार, दस हज़ार, जो भी आपको डालना है डाल के प्रोसीड करके निवेश करना है। या फिर आप एस I P करना चाहते हो तो मंथली एस I P पे क्लिक करके यहाँ पे हज़ार रुपये के एस I P करना चाहते हैं या दो हज़ार की, जो भी करना चाहते हैं उस पर क्लिक करके प्रोसीड कर देना है, ठीक है। और एस I P करने के बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया है तो वो आप देख लीजिए। अगर आप पहली बार एस I P कर रहे हो या फिर इसमें निवेश कर रहे हो तो निवेश करने का पहले मैंने वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आप देख लें। तो दोस्तों इस तरह से आप gold fund में निवेश कर सकते हो। और दोस्तों एक बात और कि यहाँ पे mutual funds में यदि मान लो यहाँ पे gold fund आपको नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे सर्च मार सकते हैं। सर्च में जाना है, mutual fund या ऑल पे क्लिक कर लेना है, ठीक है, और यहाँ पे gold लिखना है। तो दोस्तों gold जैसे ही आप लिखोगे तो यहाँ पे बहुत से gold fund आपको मिल जाएंगे।
तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और मैंने जिस तरह से कहा है निवेश करने के लिए उस तरह से निवेश करें। और यदि आपका कोई क्वेश्चन है investment के फील्ड में या स्टॉक मार्केट के फील्ड में या क्रिप्टो मार्केट के फील्ड में या वेबसाइट डेवलपिंग के फील्ड में, तो आप कमेंट करें ताकि मैं आपके कमेंट को देख के और भी वीडियोस बना पाऊँ और आपको सही सुझाव दे पाऊँ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं ब्रेक के बाद एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।